नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं entowin tablet के बारे में, यानी कि लोपरामाइड टैबलेट के बारे में। इस टैबलेट के फ़ायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे और इस्तेमाल करने का तरीका जानेंगे और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं ये भी इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखेगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए Subscribe, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पर टच करना ना भूलेगा। तो दोस्तों जो entowin tablet है वो आती है सिनकॉम कंपनी की और इसका जो एमआरपी है वो है इक्कीस रुपये पचास पैसे। थोड़ा लाइट पड़ रही है और थोड़ा अक्षर साफ नहीं दिख रहे हैं, तो इक्कीस रुपये पचास रुपये पचास पैसे इसका है दस गोलियों का एमआरपी। और इसका कलर जो गोली का है वो है ग्रीन कलर का है ये। वैसे ज़्यादातर loperamide tablet येलो कलर में बना के देती है कंपनी, जैसे कि लोमोफेन होती है ना, वैसे बना के दे देते हैं ताकि लोमोफेन लगे देखने में। तो लोमोफेन में तो कोई और सॉल्ट होता है, लेकिन लोपरामाइड टैबलेट भी येलो कलर में, पीले कलर में बना के देते हैं। पत्ता जो पीले कलर का होता है, मैं दिखा ही देता हूँ आपको, जैसा कि ये होता है, ठीक है, ऐसा बना के देते हैं। ये भी लोपरामाइड है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है, और ये भी लोपरामाइड है। तो इन दोनों का सेम काम होता है। और तो चलिए बात करते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका इस्तेमाल दस्त को ठीक करने के लिए, पेचिस को ठीक करने के लिए, डायरिया को ठीक करने के लिए किया जाता है। जैसे कि पेट में बहुत ज़्यादा मरोड़ पड़ना और आंतों में ऐंठन होना, साथ में दस्त लगना और बहुत ज़्यादा लूज मोशन लगना, उस कंडीशन में इस टैबलेट को देते हैं। साथ में इसके इंटेरोकोनॉल टैबलेट, मेफ्टल स्पास टैबलेट या फिर नोर टीजेड साथ में दे देते हैं। नोर टीजेड की जगह पे ओ टू टैबलेट भी दे देते हैं। ओ टू यानी कि ओफ्लॉक्सासिन और ऑर्निडाजोल का जो कॉम्बिनेशन होता है उसे दे देते हैं ताकि जल्दी से जल्दी दस्त ठीक हो जाए। और कई बार इस अकेली टैबलेट से भी दस्त ठीक हो जाते हैं। अगर ज़्यादा दिन से इन्फेक्शन है तो फिर साथ में एंटीबायोटिक भी देना होता है, जैसे कि नॉरफ्लॉक्सासिन और टिनिडाजोल या फिर ओफ्लॉक्सासिन या फिर ऑर्निडाजोल, दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है ओ टू टैबलेट के नाम से आता है, ठीक है। और साथ में ओ आर एस भी देना बहुत ही ज़रूरी होता है। दस्त में अगर खून आ रहा है तो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा पेचिस है, डायरिया है, बच्चों को अगर देना है तो आधी टैबलेट दे सकते हैं। जो एक दो दो तीन साल के बच्चों को भी आधी टैबलेट दे देते हैं डॉक्टर, वैसे तीसरा हिस्सा देना चाहिए। और वैसे तो उन बच्चों के तो सिरप आते हैं तो सिरप ही देनी चाहिए वैसे तो। तो डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल करें, अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसके इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। जैसे कि सिर दर्द, पेट दर्द, अपच, मुंह सूखना, मत, मतली, उल्टी, घबराहट, खुजली होना पूरे शरीर में, गैस बनना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो जब भी जब भी इस्तेमाल करें डॉक्टर की सलाह से या फिर फार्मासिस्ट की सलाह से ही इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों इसको दो तीन दिन तक ही लेना चाहिए, जितने दिन आपको डॉक्टर बताए, जैसी आपकी कंडीशन होगी उतने दिन ही आपको डॉक्टर देंगे इस टैबलेट को। वैसे इसको हद से हद तीन दिन तक देते हैं, उससे ज़्यादा नहीं देते हैं। बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो तो हो सकता है आपको पाँच दिन बता दें, तो या फिर आपको एस ओ एस भी बता सकते हैं, यानी कि जब ज़रूरत पड़े तब भी बता सकते हैं। तो वो पेशेंट की कंडीशन को देख के ही डॉक्टर बताएंगे। आप अपनी मर्ज़ी से इसे नहीं इस्तेमाल करें, जब भी करें डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पे टच कर देना ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।